Hello dear students, welcome back to Organized Knowledge Channel और आज की जो वीडियो है उसमें हम डसकस करेंगे वक्षीट नमबर 13, 4, Class 6 विशे विज्ञान है और ये वक्षीट आपके लिए 17 अगस्त 2021 के लिए शेडूल की गई है आज की जो वक्षीट है बच्चो उसमें हम भोजन के गटक जो हमारा चेप्टर है उसी को कंटीनू करेंगे वक्षी शुकरने से पहले बेटा प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी बेल आइकन को भी प्रिस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए बोजन के गटक विटामिन आज हम पढ़ेंगे विटामिन के बारे में ठीक है यदपे ये बहुत ही कम मात्रा में आवशक होते हैं लेकिन विटामिन हमारे शुरीर के लिए बहुत जरूरी है विटामिन हमारे शुरीर को स्वस्त रखने के लिए बहुत महतपूर्ण है कई प्रकार के विटामिन A, B, C, D, E, and K हैं तो ये कौन कौन से विटामिन है जो आपको याद रखने है A, B, C, D, E and K अब देखे जो हमारे शरीर के लिए क्या है आवशक है और इन में से प्रते एक विविन खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं और हमारे शरीर के कामकाज के लिए एक विशिस्ट भूमी का निभाते हैं तो ये अलग-लग खाद्य पदार्थों में पाए जाते हैं और हमारे शरीर में जो अलग-लग कारिये होते हैं वो विटामिन द्वारा किये जाते हैं नेक्स देखे विटामिन जो है इनके क्या-क्या स्त्रोथ है अब विटामिन A है तो विटामिन A का स्त्रोथ क्या है कहा कहा मिलेगा यह हमें यह हमें गाचर में मिलेगा आम मिलेगा जिगर जो है उसमें मिलता है कॉड लीवर ओयल तीक है उसमें भी यह विटामिन A हमें मिलत ठिकिर आंखों का रोग है, जिसको हम क्या कहते हैं, रतोंधी रोग, तो ये हमारी आखें, बालों और तबचा के लिए बहुत जरूरी है, नेक्स तेखिए, विटामिन बी, येस्ट, मास, मचली, दूद, हरी सबचिया, ये जो है, इसके स्त्रोथ रहेंगे, तो मास, मचली, दो धरी सब्जियों से हमें विटामिन बी मिलता है और इसका कारिये क्या है ये हमारी जो मास्पेशिया है और हमारी जो तंत्रिकाएं है यानि हमारे शरीर में हमारे जो ब्रेन होता है उसमें छोटी छोटी जो है नशी जो है वो एक तरह से आप कहा सकते हो उनको हम तंत्रिक होता है जैसे नीमबू, नारंगी, आमला, अमरूद में भी विटामिन C होता है टमाटर और विटामिन C हमारे शरीर के लिए हमारी जो इम्मिनिटी है उसको बढ़ाने के लिए बहुत जरूरी है आपने नियूज में भी सुना होका जैसे भी कोविट चल रहा था तो बार-ब मसूरे जो है उनको स्वस्थ रखता है और रोगों की प्रती इसकी प्रती रोधक शमता होती है तो क्या होती है इसकी प्रती रोधक की शमता है यनि रोगों से लड़ने की इसकी शमता होती है नेक्स देखिए नमबर D दूद, मक्कन, कॉड लिवर ओयल और धूप के संपर में यहाँ से हमें मिलता है विटामिं डी थीक है सबसे में वटामिंडी का सोर्स होता है, धूप में धूप में बैठने से हमारे श्रीज में विटामिन डी का निर्मान होता है इसके अलावा यह है दूद, मकχन, कोड़्, लिवर ओयल से भी मिलता है Kingdom कार्य तो विटामिन D के क्या क्या का रही हैं, विटामिन D के का रही हैं, कैल्शियम का उप्योग करके हडिया और दात मजबूत हो जाते हैं, तो कैल्शियम के उप्योग से जो हडिया हैं और दात हैं, वो क्या हो जाते हैं, विटामिन D की उपस्तिती में वो मजबूत हो जाते हैं नेक्स देखिए अब हम करेंगे खनीज रवन तो खनीज रवन हमारे श्रीर में बहुत कम मात्रा में इनकी आवशक्ता होती है तो जैसे विटामिन श्रीर में कम मात्रा में आवशक्ता होती है इसी तरह खनीज रवन भी हमारे श्रीर में इनकी भी कम मात्रा में आवशक्ता ह और यह शरीर के विभिन भागों के निर्मान और चीवन की विभिन प्रिक्रियाओं को पूरा करने में मदद करते हैं। हमें क्या मिलेगा जनतू से भी हमें खनीज रवन मिलते हैं अब जो बहुत ही important खनीज है वो कौन से हैं तो सबसे पहला है calcium calcium जो है दूद और हरी सबजियों में ज़्यादा मिलता है और calcium का कारिये क्या है ये हड़ियों और दातों के निर्मान के लिए बहुत जरूरी है ठीक है और ये रक्त का थक्का जबाने में मदद करना यानि हमें चोट लग चाती है तो जो रक्त है वो हमारा वो रुक जाता है उसका जो है एक तरह से थक्का जम जाता है उसके बाद देखी नेक्स्ट है फासफोरस तो फासफोरस चो है फासफोरस के स्तरोत क्या होंगे मास मचली अंडे ये फासफोरस के स्तरोत है और इसके करिये क्या होंगे हड़ियों और दातों के निर्मान के लिए ये बहुत ज़्यादा जरूरी है फासफोरस उसके बाद आयरन के स्तरोत क्या रहेंगे लीवर मास और हरी सबजिया और इसका कारिये क्या है श्रीर में रखत निर्मान के लिए जरूरी है तो श्रीर में रखत निर्मान के लिए आयरन का होना बहुत जरूरी है नेक्स देखिए आयोडीन तो आयोडीन के स्तरोत क्या होंगे आयोडीन आपने देखा भी होगा बच्चो कई बार आयोडीन की कमी के कारण क्या होता है हमारी जो गर्दन होती है वो फूल जाती है जिसको हम घेंगा रोग कहते हैं कौन सा रोग कहेंगे घेंगा रोग तो वो किसकी कमी के कारण आयोडीन की कमी के कारण होता है नेक्स देखे अब यहाँ पर बहुत ही आसान से कुछ प्रशन दिये गए हैं ठीके टोटल छे प्रशन हैं जिनके आंसर हम करेंगे तो अई बिटा करते हैं इसका आंसर पहला जो प्रशन है हड्डियों और दातों को मजबूत बनाने के लिए आवश्चक विटामिन का नाम बताईए तो हड्डियों और दातों को मजबूत बनाने के लिए जो विटामिन है वो कौन सा होता है बच्चो विटामिन डी होता है नेक्स देखिए यह आपका विटामिन C हमारे डैश को स्वस्त बनाई रखने में मदद करता है Next देखिए प्रैश्न 3 है समुदरी भोजन में कौन सा खनीज पाया जाता है तो समुदरी भोजन जो है उसमें आयोडीन पाया जाता है नेक्स देखे नमबर 4 गाजर खाने से आपकी आँखों की रोशनी बढ़ाने में कैसे मदद मिल सकती है तो गाजर में बच्चों विटामिन A पाया जाता है जो की आँखों की रोशनी बढ़ाने में मदद करता है तो यह answer आप लिखेंगे हमने पढ़ा था ना कि गाजर से हमें जो है vitamin A प्रचूर मातरा में मिलता है next देखिए number 5 है हमें calcium की आवशकता क्यों होती है हमें calcium की आवशकता क्यों है calcium हमारे हड़ी और दातों का निर्मान वो calcium के कारण होता है और विटामिन D दोनों मिलके हमारी हड़ी और दातों को मजबूत बनाते हैं तो कैल्शियम हड़ी और दातों के निर्मान के लिए बहुते आवशक है नेक्स देखिए नमबर 6 है यदि आप मचली, मास और अमरूद खाते हैं तो आप इन खाते पतार्थों से कौन से विटामिन प्राप्त कर रहे हैं तो देखें मचली और मास से कौन सा विटामिन मिलता है विटामिन B मिलता है और अगली लाइन में आप लिख देंगे अमरूद से विटामिन C मिलता है अमरूद से कौन सा विटामिन मिला विटामिन C और मचली और मास से मिलता है विटामिन B तो ये आंसर आपे लिख देंगे तो ये थी बच्चो आपकी आज की वरक्षीट जिसमें हमने विटामिन और खनीज लवन के बारे में सीखा तो I hope सभी बच्चों को ये क्लियर है कोई भी डाउट है पूछ सकते हो विडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए So thanks for watching मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वरक्षीट के साथ टेक केर